नमस्कार, आप देख रहे हैं द खबरदार। आइए नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर।
आप देख रहे हैं द khabardar news. ये न्यूज चैनल नहीं, आपकी आवाज है। आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है, ना झुका सकता है। हम करते हैं सबको खबरदार।
PCC चीफ के खिलाफ BJP का प्रदर्शन, बैतूल में नारेबाजी, इंदौर में चूड़ियाँ लेकर पहुंची महिलाएं। जीतू ने कहा था इमरती का रस खत्म हो गया। पूर्व मंत्री इमरती देवी पर PCC चीफ जीतू पटवारी के विवादित बयान को लेकर मध्य प्रदेश में प्रदर्शन तेज होते जा रहे हैं। बैतूल के घोड़ाडोंगरी में शुक्रवार को भाजपा कार्यकर्ताओं ने पटवारी को काले झंडे दिखाए। वहीं इंदौर में बीजेपी की महिला कार्यकर्ता जीतू के घर पर चूड़ियां लेकर पहुंची। अन्य जिलों में भी बीजेपी कार्यकर्ता विरोध जता रहे हैं। जीतू पटवारी घोड़ाडोंगरी में कांग्रेस के लोकसभा प्रत्याशी रामू टेकाम के समर्थन में वोट मांगने पहुंचे थे। यहां बाजार चौक में सभा के बाद पटवारी जब मुल्ताई के लिए रवाना हो रहे थे, तभी भाजपा कार्यकर्ता उनके खिलाफ नारे लगाने लगे। इस दौरान दोनों दलों के कार्यकर्ताओं के बीच धक्का मुक्की भी हुई। पुलिस ने काफी मशक्कत के बाद कार्यकर्ताओं को अलग किया। कांग्रेस आईटी सेल के पूर्व जिला अध्यक्ष भूषण कांति ने कहा, भाजपाइयों ने हमारे प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी, पूर्व मंत्री सुखदेव पांसे, लोकसभा प्रत्याशी रामू टेकाम समेत वरिष्ठ नेताओं पर प्राणघातक हमले की कोशिश की। ने नामजद एफआईआर की मांग करते हुए पुलिस को आवेदन दिया है। दरअसल पटवारी का एक वीडियो सामने आया है। इसमें वे पूर्व मंत्री इमरती देवी को लेकर पूछे गए एक सवाल के जवाब में हंसते हुए कह रहे हैं, देखो ऐसा है, अब इमरती जी का रस खत्म हो गया है। जो अंदर चाशनी होती है उनके लिए अब मैं कुछ बात नहीं कर रहा। जीतू का 16 सेकंड का ये वीडियो ग्वालियर का बताया जा रहा है। वे गुरुवार रात कांग्रेस जिला अध्यक्ष देवेंद्र शर्मा से मिलने उनके घर पहुंचे थे। इसके बाद मीडिया से भी बात की थी। जीतू इससे पहले मुरैना में प्रियंका गांधी की सभा में शामिल हुए थे। प्रियंका कांग्रेस लोकसभा प्रत्याशी सत्यपाल नीटू सिकरवार के समर्थन में सभा करने आई थी। भाजपा बोली, जीतू पटवारी की मानसिकता घृणित। बीजेपी नेता आशीष अग्रवाल ने सोशल मीडिया एक्स पर कहा, मध्य प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी की घृणित मानसिकता। जिन जीतू पटवारी को भाजपा की एक दलित नेत्री में रस कम नजर आता है, क्या वही जीतू पटवारी सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी को भी इस नजर से देखते हैं? आशीष अग्रवाल ने लिखा कि ऐसा क्यों है कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता महिलाओं को अपमानित करने के लिए नीच से नीच शब्द ढूंढकर लाते हैं। महिलाएं दिग्विजय सिंह को टंचमाल, कमलनाथ को आइटम नजर आती हैं।
और इनका अनुसरण करते हुए जीतू पटवारी उनमें रस और चाशनी ढूंढ रहे हैं। कांग्रेस का मूल चरित्र ही महिला विरोधी है। जीतू पटवारी की इस जीतू पटवारी की इस घृणित और निंदनीय मानसिकता पर लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ का नारा देने वाली प्रियंका गांधी क्या राय रखती हैं? पूर्व मंत्री ललिता ने कहा, कांग्रेस बौखला गई है। पूर्व मंत्री छतरपुर विधायक ललिता यादव ने कहा, कांग्रेस के नेताओं ने हमेशा महिलाओं का अपमान किया है। कभी कहते हैं टंचमाल है तो कभी उनका रस खत्म हो गया है। इमरती देवी मध्य प्रदेश सरकार में मंत्री रही हैं, अनुसूचित जाति की महिला हैं, ऐसा बोलना गलत है। कांग्रेस बौखला गई है, उनकी यही संस्कृति बन गई है, इसलिए कांग्रेस की पूरी भारत में इतनी बुरी दुर्दशा है। कांग्रेस की अर्थी निकल चुकी है, कांग्रेस मर चुकी है। वहीं इंदौर में राज्यसभा सदस्य कविता पाटीदार ने कहा कि यह देश की मातृशक्ति का अपमान है। कांग्रेस के सभी नेताओं की अब महिलाओं को अपमान करने की आदत बन चुकी है। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द खबरदार।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।